जी हाँ दोस्तों, अगर आपके ई रिक्शे का चार्जर बार बार ख़राब होता है और आप परेशान रहते हैं तो क्या हम करें जिससे कि हमारा ई रिक्शे का चार्जर बार बार ख़राब ना हो। दोस्तों, हम जानेंगे कैसे हमारा ई रिक्शे का चार्जर बार बार ख़राब होता है और यह भी जानेंगे कि कैसे हम अपने ई रिक्शे का चार्जर जो है ऐसे उपाय करें जिससे कि हमारा ई रिक्शे का चार्जर कभी भी ख़राब ना हो और हम परेशान ना रहें। जी हाँ दोस्तों, तो जो लोग नए हैं प्लीज़ उनसे निवेदन है कि हमारे myindian sunil channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों, हम रोज़ाना ऐसी नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं दोस्तों e-rickshaw से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, तो हम बात करेंगे हमारे पास जो प्रॉब्लम आता है, हमारे पास ये सॉकेट के ही वजह से प्रॉब्लम आता है। अगर जो हमारा जो ई रिक्शे का जो चार्जर में एक सॉकेट लगा होता है और दूसरा हमारे e-rickshaw में सॉकेट लगा होता है, यानी कि यह वाला जो हमारा जो सॉकेट है यह हमारे चार्जर में लगा होता है और ये वाला हमारा जो सॉकेट है ये ई रिक्शे में लगा होता है। तो ये दोनों में क्या प्रॉब्लम आता है जिससे कि हमारा चार्जर ख़राब होता है। जी हाँ दोस्तों, यही मुख्य कारण होता है हमारे ई रिक्शे का चार्जर ख़राब होने का। जी हाँ दोस्तों, अगर जो हमारा ये सॉकेट जो पुराना हो जाता है या फिर हम हल्की क्वालिटी वाला सॉकेट लगा लेते हैं सस्ते वाला, तो इस वजह से जो इसकी जो पिनें होती हैं वह जो है जो कमज़ोर होती हैं और वह स्पार्क होने के कारण हमारा ई रिक्शे का चार्जर ख़राब होने लगता है। अगर जो ये पिनें हिलेंगी आपस में, थोड़ी पकड़ेंगी थोड़ी छोड़ देंगी, तो इस कारण ही हमारा जो ई रिक्शे का जो मॉसफेट होता है, यानी कि हमारे ई रिक्शे के चार्जर का जो मॉसफेट होता है वह जल जाता है, जिससे कि हमें जाके मिस्त्री के पास दिखाना पड़ता है और उसको बनवाने में ज़्यादा ही खर्चा आता है, यानी कि सात सौ से लेके बारह सौ रुपये तक लग जाता है हमारे जो ई-rickshaw के चार्जर को बनवाने में। तो दोस्तों, आपको ये हमेशा ही ओरिजिनल ही प्रयोग करना है और आपको हमेशा तीन से चार महीने के बीच में आपको हमेशा ही सॉकेट को चेंज करना है। जी हाँ दोस्तों, यही उपाय है, आपको हमेशा अच्छी क्वालिटी का ही सॉकेट लें। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक सॉकेट है जो कि ये डेढ़ सौ रुपये से लेके यानी कि दो सौ रुपये तक का मिलता है, यानी डेढ़ सौ से लेके दो सौ के बीच में मिलता है ये सॉकेट, जो कि ये सस्ती क्वालिटी का माना जाता है। इसमें आपको ये दोनों मिलेगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे हम अच्छी क्वालिटी की बात करेंगे जो कि हमारे पास ये दोनों ही अढ़ाई सौ से लेके तीन सौ रुपये तक के बीच में मिल जाएगा। तो ये सॉकेट थोड़ा और अच्छा माना जाता है और अच्छी क्वालिटी का भी है। अगर आप बढ़िया चीज़ें यूज़ करेंगे, यानी कि महंगी चीज़ यूज़ करेंगे, यानी कि अच्छी पिन वाला, यानी कि ये इसका जो जो वायर है ये टेन एम एम का वायर है और ये अच्छी क्वालिटी का माना जाता है और इसे आप यूज़ करेंगे तो आपका यकीनन ही आपका जो ई रिक्शे का चार्जर है वह ख़राब नहीं होगा। तो इसलिए आप हमेशा ही जो सॉकेट प्रयोग करेंगे वह बढ़िया क्वालिटी का प्रयोग करें, जो कि तीन सौ से लेकर साढ़े तीन सौ का भी मिलता है और अच्छी क्वालिटी भी लेंगे तो पाँच सौ तक के भी अच्छी क्वालिटी के आते हैं। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा आप अढ़ाई सौ से लेकर तीन सौ रुपये तक के वाले ही सॉकेट को प्रयोग करें। तो दोस्तों, यही जो कारण था जिससे कि आपका ई रिक्शे का चार्जर ख़राब होता है और अगर आप सॉकेट को चेंज करते रहेंगे हमेशा तीन से चार महीने के बीच में तो आपका ई रिक्शे का चार्जर ख़राब नहीं होगा और जिससे कि आपके पैसे भी बचेंगे। तो I hope कि दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आपने देखा और समझा कि किस तरीके से हम अपने ई रिक्शे का चार्जर को जो हम सेफ रख पाएंगे और अपने पैसे भी बचा पाएंगे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।